घर में मेहमान आ जाएँ और कुछ भी मीठा नहीं है तो चलिए आज आटे का हलवा नए अंदाज में सर्व करना और बनाना सीखते हैं। तो शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, GeetanjaliKiDuniya में खूब खूब स्वागत है। दोस्तों, ये गेहूँ का आटा, ये घी, ये चीनी, देखिए एक कटोरी गेहूँ का, उन्हीं कटोरी से देखिए लिया है। एक कटोरी आटा तो पौन कटोरी घी और पौन कटोरी चीनी। अगर आप बहुत घी का खाना चाहते हैं तो इसको एक कटोरी कर सकते हैं। और ये ड्राई फ्रूट आप अपने मन के अनुसार ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो। मैंने चिरौंजी, पिस्ता, काजू लिया है, बाकी आप जो भी लेना चाहें। अब दोस्तों एक कढ़ाई चढ़ा दी और इस घी को बीच बीच में इस्तेमाल करते जाएंगे, ड्राई फ्रूट्स को भी फ्राई करने में और आटे को भी भूनने में, सभी में यही काम आएगा घी। और थोड़ा आप अगर ज़्यादा घी वाला हलवा खाते हो तो जितना आटा लें उतना ही घी लें। अब इसको हल्का हल्का बस सुनहरा सा करेंगे, बहुत इसको काला नहीं कर देंगे। और थोड़े साबुत पिस्ता भी इसमें डाल देंगे और बाकी थोड़े काट कटे हुए भी इस्तेमाल कर लेंगे। तो देखिए निकाल लिया, बहुत इनका कलर नहीं चेंज हुआ है, बस थोड़ा सा गोल्डन सा हो गया। अब जो घी है इसमें और घी डाल देंगे, पर पूरा नहीं डालेंगे, जितना बचा उसका आधा घी डाल देंगे। अब इसमें आटा डाल देंगे, गेहूं का आटा, मैदा मत लें, गेहूं का आटा लें और उसको लो टू मीडियम फ्लेम पर धीमी और बीच बीच में रखेंगे, ना बहुत धीमी ना बहुत तेज़। और इस तरीके से थोड़ा घी और डालकर इसको गुलाबी भूनना, गुलाबी से थोड़ा ज़्यादा गोल्डन सा कलर आने लगेगा। और अगर आप थोड़ा ज़्यादा गहरा खाते हो तो थोड़ा ज़्यादा कर लें। इस तरीके से भूनते जाएंगे। धीरे धीरे जो आटे का चिपकने वाला होता है वो बिल्कुल छूट जाएगा और ये आटा बिल्कुल फ्री हो जाएगा। बिल्कुल भी भूनते समय जैसे शुरू में आटा स्पैचुला से या करछुल से चिपकता है वो बिल्कुल नहीं होगा। अब इसमें दोस्तों चीनी डाल देंगे। चीनी आप कम खाते हो तो इससे भी कम कर लीजिए, आधी कटोरी ले लीजिए। चीनी आप अपने सेहत के अनुसार और टेस्ट के अनुसार लीजिए।
और जो ये कटोरी है, इस कटोरी से देखिए दो कटोरी पानी डाला। एक ही कटोरी यूज़ करेंगे तो नापना बहुत आसान हो जाएगा। ये देखिए, दो कटोरी कम लग रहा था तो तीसरी कटोरी पानी डाल दिया, यानी कि तीन कटोरी पानी इस्तेमाल किया। एक कटोरी आटा, पौन कटोरी घी, पौन कटोरी चीनी और तीन कटोरी पानी। चीनी में थोड़ा बचा लिया है, इसलिए आप आधी कटोरी समझ लीजिए। अब इसको अच्छे से चलाते चलाते ये बिल्कुल फ्री हो जाएगा। बिल्कुल इसका ये देखिए, अब थोड़ा सा घी डाल दें, जिससे कि भूनना थोड़ा आसान हो जाएगा, क्योंकि अभी ये देखिए इस तरीके से चिपक रहा है, लेकिन भूनते भूनते ये बिल्कुल ये भुरभुरा सा हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल तैयार हो गया और इसका घी थोड़ा आटे के ऊपर चमकने सा लगेगा, अलग थोड़ा दिखने लगेगा। देखिए अब बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। ये देखिए, फिर भी इसको थोड़ा सा दबा दबा के अच्छे से भून लेंगे, कहीं भी कच्चापन नहीं रहना चाहिए। आटे का हलवा जितना भुना होता है उतना ही अच्छा होता है। अब इसमें दोस्तों जो भी आप ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हो, पूरे में मिक्स करना चाहते हो, वो डाल लीजिए और थोड़ा सा बचा लीजिएगा गार्निशिंग के लिए। तो गैस बंद कर देते हैं। अब देखिए दो कटोरी ले लिए या दो बोल ले लिया और उनमें नीचे ड्राई फ्रूट्स डाल दिया, जो जो भी डालना था, और उनके ऊपर हलवा इस तरीके से ऐसे दबा देंगे। एक थोड़ा सा अंधेरा सा लग रहा है, थोड़ा रोशनी कम लग रही है, इसलिए एक आपको डार्क कलर का दिख रहा है और एक लाइट कलर का दिख रहा है, लेकिन दोनों हलवे एक ही हैं। ये देखिए इस तरीके से अभी ये अच्छे से जम जाएगा ऐसे, इस तरीके से हल्का सा प्रेस कर देंगे। तो चलिए सर्व करते हैं इसको। ये देखिए इसको ऐसे करके, ये देखिए, तो अंदाज भी नया है और बनाना भी आसान, तरीका बिल्कुल आसान। तो देखिए अभी मैं आपको चम्मच से दिखा रही कि घी भी बहुत ज़्यादा नहीं है और बिल्कुल बढ़िया बना। देखिए नीचे प्लेट में चिपक भी नहीं रहा ये देखिए। और अगर आपको दोस्तों ये विधि पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। चलिए फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ GeetanjaliKiDuniya में। नमस्ते।